व्यष्टि अर्थात व्यक्तिगत जीवन व समष्टि अर्थात सामाजिक जीवन में मनुष्य को ईश्वरीय तत्वों का लाभ प्रदान करने वाला एक महत्वपूर्ण घटक है देवालय। मनुष्य जीवन में ध्येय प्राप्ति अर्थात ईश्वर प्राप्ति करवाने में देवालय महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। पिछले सत्संग में हमने देवालय संबंधी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त की। व्यक्ति व समाज में देवालय के सूक्ष्म स्तरीय परिणाम भी हमने समझ लिए। देवालय में दर्शन के लिए आने वाले जीव को अधिकाधिक लाभ हो, इसी दृष्टि से देवालय का निर्माण करने के लिए शास्त्र में कहा गया है। अपितु आज उस प्रकार देवालय की रचना बहुत कम जगह दिखाई देती है। शास्त्र में बताए अनुसार देवालय की रचना कैसे होनी चाहिए व उसका महत्व और कार्य क्या है, इस संदर्भ में हम इस सत्संग में विस्तृत रूप से समझ लेंगे। आइए समझ लें। देवालय की रचना। शास्त्र की दृष्टि से देखा जाए तो देवालय की रचना के कुल सात स्तर होते हैं। देवालयों की विशिष्ट रचना के कारण देवता तत्व के तरंगों का अधिक से अधिक ग्रहण व प्रक्षेपण होता है। देवालय के इन सात स्तरों का भिन्न भिन्न कार्य होता है। इनके द्वारा देवालय में जाने वाले दर्शनार्थियों के शरीर, मन, बुद्धि व आत्मा पर देवता तत्व की तरंगों का परिणाम होता है, जिससे दर्शनार्थियों के देह में विद्यमान पृथ्वी, आप, तेज, वायु व आकाश इन तत्वों की मात्रा सम होने में सहायता मिलती है। साथ ही दर्शनार्थियों के देह में स्थित कुंडलिनी के सात चक्रों की भी शुद्धि होने में सहायता मिलती है। यही कारण है कि देवालय में जाने से मन के विचारों की मात्रा कम होना, प्रसन्नता अनुभव करना, एकाग्रता का अनुभव होना, भाव जागृत होना, ध्यान लगना, आनंद व शांति का अनुभव होना जैसी बातें दर्शनार्थी अनुभूत करता है। अब हम समझ लेते हैं देवालय की रचना के सात स्तर, तत्संबंधी पंचतत्व व उनका महत्व।
ये है देवालय की रचना के सात स्तर। आप देख रहे हैं देवालय का पहला स्तर, प्रवेश द्वार व व्याघ्रमुख। यह पृथ्वी तत्व से संबंधित है। इससे दर्शनार्थी का स्थूल देह शुद्ध होता है। दूसरे स्तर पर प्रवेश द्वार से भीतर आने के उपरांत आता है देवालय का प्रांगण व तुलसी वृंदावन। यह पृथ्वी व आप तत्व से संबंधित है। इससे दर्शनार्थी के प्राणदेह व प्राणमय कोश की शुद्धि होती है। इसके आगे आता है देवालय की संरचना का तीसरा स्तर, जलकुंड व दीपमाला। यह आप व तेज तत्व से संबंधित है। इससे दर्शनार्थी के मनोमय कोश की शुद्धि होती है। जलकुंड व दीपमाला लांघने के उपरांत बढ़ते हैं चौथे स्तर की ओर। क्षेत्रपाल देवता का स्थान व महाद्वार। यह तेज तत्व से संबंधित है और इससे दर्शनार्थी के प्राणमय तथा मनोमय कोश की शुद्धि होती है। अब देखते हैं पांचवा स्तर। इस स्तर में आता है परिक्रमा मार्ग, सीढ़ियां व सभागृह। सभागृह में दर्पण, घंटा व छत होती है। यह स्तर वायु तत्व से संबंधित है और इससे जीव का सूक्ष्म देह शुद्ध होता है। छठे स्तर में आता है गर्भागार, यज्ञकुंड व सूर्य नारायण की मूर्ति। यह वायु व आकाश तत्व से संबंधित है और इससे जीव के सूक्ष्म देह व प्राण देह शुद्ध होते हैं। आइए देखते हैं सातवां स्तर, जिसमें अंतर्भूत है गर्भगृह, नंदादीप, गर्भगृह की दीवारों में बने दो दीप घर, जिन्हें आले भी कहते हैं, इनमें घी के दीप जलाए जाते हैं। गोमुख, कलश, कलश पर ध्वज।
यह आकाश तत्व से संबंधित है और इससे जीव के स्थूल देह व सूक्ष्म देह दोनों शुद्ध होते हैं। देवालय का पहला स्तर सगुण से संबंधित होता है, जो पृथ्वी तत्व से जुड़ा होता है। देवालय का सातवां स्तर निर्गुण से संबंधित होता है, जो आकाश तत्व से संबंधित होता है। देवालय की वैशिष्ट्यपूर्ण संरचना के कारण उसके सातवें स्तर द्वारा आकाश तत्व से संबंधित तरंगें पहले स्तर तक आती है। अर्थात देवालय के कलश से प्रवेश द्वार तक ईश्वरीय तत्व की निर्गुण तरंगों का रूपांतर सगुण तरंगों में होता है। अतः देवालय में प्रवेश करने वाले जीव को देवता के सगुण तत्व का लाभ अधिकाधिक मिलता है। इस विवरण से स्पष्ट हुआ होगा कि दर्शनार्थी के लिए ईश्वर प्राप्ति की दृष्टि से हिंदुओं के देवालयों की रचना के विषय में कितना सूक्ष्म विचार किया गया है।
यही कारण है कि देवालय में जाने से जीव को सगुण से निर्गुण में जाने के लिए सहायता मिलती है।